नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य ArunKumarDixit स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Bhavya Jyotish में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे अधि_योग के बारे में, अर्थात चंद्र से बनने वाला AdhiYog अर्थात चंद्राधि योग के बारे में। यह योग किस प्रकार से बनता है और किस प्रकार से कार्य करता है। देखिएगा, जब हमें AdhiYog के बारे में जानना हो तो हमें अपनी जन्म कुंडली में चंद्र महाराज के पास जाना होगा, अर्थात जन्म कुंडली में जहां पर अर्थात जिस भाव में चंद्र महाराज बैठे हो उस भाव से छठे भाव में, सातवें भाव में तथा आठवें भाव में अगर शुभ ग्रह बैठे हो तो कुंडली में AdhiYog का निर्माण होता है और इसको चंद्राधि योग भी कहते हैं। तो यहां पर इसके फल क्या हो सकते हैं, देखिएगा, जिस भी जातक या जातिका की कुंडली में AdhiYog हो तो ऐसा जातक या जातिका जीवन में आर्थिक रूप से काफी संपन्न पाए जाते हैं, उनका अच्छा स्वास्थ्य पाया जाता है तथा समाज में भी उनकी प्रतिष्ठा होती है, क्योंकि उनके पास कोई ना कोई सम्मानजनक पद देखा जाता है। ऐसा क्यों होता है, अब इसके बारे में चर्चा करते हैं। पहले देखेंगे कि हम किस प्रकार पता लगाएं कि हमारी कुंडली में AdhiYog है या नहीं। देखिएगा, सबसे पहले हमें कुंडली में चंद्र महाराज के पास जाना होगा। उदाहरण के तौर पे हमने चंद्र महाराज को लग्न में ले रखा है, तो हमें चंद्र से छठा, सातवां व आठवां भाव देखना होगा। तो देखिएगा, चंद्र महाराज यहां बैठे हैं तो यहां से छठा लग्न को शामिल करते हुए एक दो तीन चार पांच छह, यह हुआ छठा भाव। और इसके आगे नेक्स्ट ये हो गया चंद्र से सातवां भाव और यह हो गया चंद्र से आठवां भाव। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो यह चंद्र से छठा, सातवां, आठवां। इसी प्रकार से आपको अपनी कुंडली में देखना है, जहां पे चंद्र महाराज बैठे हो वहां से छठा, सातवां व आठवां भाव देखना है। अगर उन भावों में शुभ ग्रह बैठे हो तो आपकी कुंडली में AdhiYog का निर्माण होता है। और शुभ ग्रह कौन-कौन से, जैसे कि बुध महाराज, बृहस्पति महाराज और शुक्र महाराज। अगर यह तीनों चंद्र से छठे, सातवें व आठवें भाव में पाए तो चंद्र आदि योग का निर्माण होता है, अधि योग का निर्माण होता है। और इस योग में पैदा हुआ जातक शारीरिक, सामाजिक तथा आर्थिक रूप से काफी अच्छा पाया जाता है। इस, इसका क्या कारण हो सकता है, अब कारण भी साथ के साथ देख लेते हैं। देखिएगा, ज्योतिष शास्त्र में तीन प्रकार की लग्न बताई गई हैं। पहले जन्म लग्न, दूसरा चंद्र लग्न, अर्थात जन्म कुंडली में चंद्र महाराज जिस राशि में बैठे हो वह चंद्र राशि कही जाती है और वह चंद्र लग्न होती है। उसके बाद में सूर्य लग्न, अर्थात जन्म कुंडली में सूर्य महाराज जिस राशि में बैठे होते हैं वह सूर्य राशि होती है और उसको सूर्य लग्न भी कहा जाता है। और यहां हम देख रहे हैं, हम बात कर रहे हैं AdhiYog के बारे में, और वह कौन सा योग जो कि चंद्र से बन रहा है। तो चंद्र महाराज भी तो हमारी एक लग्न है। तो यहां से जब चंद्र महाराज से छठवें, सातवें, आठवें भाव में अगर मान लीजिए कोई शुभ ग्रह बैठेगा, अगर छठे भाव में कोई शुभ ग्रह बैठता है तो उसकी सप्तम दृष्टि बारहवें भाव पर पड़ती है, क्योंकि सप्तम दृष्टि तो प्रत्येक ग्रह की होती है। उसके बाद में जो सातवें भाव में ग्रह बैठा होगा उसकी सप्तम दृष्टि चंद्र महाराज पे डायरेक्ट पड़ेगी। उसके बाद में जो ग्रह आठवें भाव में बैठा होगा उसकी सप्तम दृष्टि दूसरे भाव में पड़ेगी, अर्थात जो सातवें भाव में शुभ ग्रह होगा उसकी डायरेक्ट दृष्टि चंद्र महाराज पर, जो छठे में होगा उसकी बारहवें में, और जो आठवें में होगा उसकी दूसरे में। यहां पे देख रहे हैं आप कि चंद्र महाराज कितने शुभ प्रभाव में आ चुके हैं। एक तो चंद्र महाराज के पीछे शुभ प्रभाव, एक चंद्र महाराज के आगे शुभ प्रभाव, एक चंद्र महाराज के सामने शुभ प्रभाव, मतलब कि सप्तम दृष्टि। यहां पे जो हमारी चंद्र लग्न है काफी बली स्थिति में देखी जा रही है, चंद्र काफी बली स्थिति में पाए जा रहे हैं। जिस प्रकार से शुभ कर्तरी योग होता है कि दोनों तरफ शुभ प्रभाव होता है, सपोर्ट होती है, उसी तरह की सपोर्ट यहां पे चंद्र महाराज को भी देखने को मिल रही है। चंद्र लगन हमारा काफी बली स्थिति में देखने को मिल रहा है। इससे ही यहां पर चंद्र महाराज से अगर छठवें, सातवें और आठवें भाव में आपकी कुंडली में शुभ ग्रह बैठे होंगे तो आपका जो जन्म है वह AdhiYog में जन्म माना जाएगा और यह चंद्र से बनने वाला चंद्राधि योग कहा जाता है। और इसमें स्थिति व्यक्ति की जैसे कि बताई थी, जैसे कि हमारी ज्योतिष शास्त्रों में कहा जाता है कि व्यक्ति शारीरिक, आर्थिक व सामाजिक रूप से काफी अच्छा पाया जाता है।
तो हम यहां पर बात कर रहे थे चंद्र से बनने वाले अधि योग के बारे में, और हमने आपको एक लॉजिक के तरीके से भी बताया कि इस योग से चंद्र महाराज को बल प्राप्त होकर हमारी एक लग्न जो है कि चंद्र लग्न बली हो जाती है और व्यक्ति को अच्छा फल प्राप्त होता है। और जो ग्रह, जो शुभ ग्रह इस अधि योग में शामिल हो रहे हैं, अगर वह भी बली स्थिति में हुए और उनकी जब दशा अंतर्दशा चलती है, व्यक्ति को बहुत अच्छा फल देखने को मिलता है। इस चीज को भी हमें देखना चाहिए। तो हमने आपसे चर्चा की अधि योग के बारे में, हमने यह बताया कि अधि योग किस प्रकार से बनता है। आप भी अपनी कुंडली में देखिएगा और इसके बारे में हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। तो आशा करता हूं कि दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Bhavya Jyotish को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।